Hi everyone, welcome back to Apni Pariksha. मेरा नाम है दिशा। कैसे हो आप सभी? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपने SSC stenographer एग्जामिनेशन की तैयारी को बहुत सीरियसली ले रहे होंगे। सो गाइस, इस वीडियो में हम बहुत सारी चीजें डिस्कस करेंगे जो कि आपके लिए रेलेवेंट है, आपकी प्रिपरेशन के लिए भी रेलेवेंट है। तो इस वीडियो को पूरा देखना, स्किप मत करना और जो भी आपके डाउट्स बने लास्ट में वो कमेंट सेक्शन में जरूर डाल देना, इससे मैं उनको एक बार देख लूंगी। गाइस, जो इससे पहले मैंने दो वीडियोस डाली थी, thank you so much उस पर इतना अच्छा रिस्पॉन्स देने के लिए, लाइक्स देने के लिए। मैं बस आपसे ये एक्सपेक्ट करती हूँ कि इस वीडियो पे भी आप ज़्यादा से ज़्यादा 300 प्लस लाइक्स करवाओगे और शेयर करोगे। और हाँ, एक और चीज़, कल आपने एमटीएस का ये देख ही लिया होगा कि एमटीएस का एग्जामिनेशन थर्टीएथ सितंबर से लेके फोर्टीन्थ नवंबर तक है। इसके अलावा गाइस, इंडिपेंडेंस डे की सेल निकाली हुई है टेक्स्ट बुक ने, 307 मतलब 307 रुपए में आपको पास प्रो मिल रहा है, जिसके अंदर सब कुछ अवेलेबल है। आपको कोड यूज करना है ए पी एन आई, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट जो है वो मिल जाएगा, ठीक है। अब गाइस देखो, 2020 स्टेनो के बारे में हम बात करेंगे। इसका एग्जामिनेशन नवंबर के मिड में कंडक्ट करवाया गया था और इसका स्किल जो है वो जून के एंड में कंडक्ट करवाया गया था। अगर पूरा देखें हम तो पूरा दिसंबर, पूरा जनवरी, पूरा फरवरी, पूरा मार्च, पूरा अप्रैल, पूरा मई और ऑलमोस्ट जून का मिड तक का टाइम मिला था। That was enough. अगर कोई ठीक से करता तो आराम से मतलब ग्रेड डी तो हाथ में आ जाता, because grade C के लिए you also know it needs a lot of prep, but grade D जो है आराम से हो जाता, ठीक है, अगर ठीक से करते तो। अगर हम SSC stenographer 2020 की बात करें तो जिसका स्किल का मैटर था वो इजी टू मॉडरेट था, ग्रेड सी का मॉडरेट टू डिफिकल्ट था और ये हर साल का है। हिंदी वालों का इजी था, टफ नहीं था और 2020 में कोई दिक्कत भी नहीं आई थी। इसका फाइनल रिजल्ट जो है गाइस वो अक्टूबर में आया था, लाइक जुलाई का टाइम लगा था, अगस्त लगा था, सितंबर लगा था, तीन महीने के बाद इसका रिजल्ट अक्टूबर में डिक्लेयर करा गया था। तो अब देखो, कोरोना के बाद की बात करें तो 2019 में भी अप्रोक्सीमेटली 8-10 महीने बाद स्किल हुआ था। रीजन ये था कि उसके अंदर काफी टाइम मिल गया था। एंड दोनों साल का प्रॉब्लम क्या था, अब देखो अच्छी चीज तो आपको बता दी, अब कॉन्सिक्वेंस क्या थे कि जब आपको एक लंबा टाइम मिल जाता है लाइक, तो आपकी कट ऑफ हाई जाती है। इसका रीजन क्या होता है, क्योंकि स्टूडेंट्स जो हैं वो प्रिपरेशन कर लेते हैं इस बीच में, ठीक है। अब हम बात करेंगे examination 2022 with the bumper vacancies of 3500। अगर इसके अंदर हम देखें 3500 प्लस वैकेंसीज थी। नवंबर की 17 और 18 तारीख को इसका सीबीटी कंडक्ट करवाया गया था। इसका स्किल फरवरी में हुआ था बट इसका स्किल पोस्टपोन हो गया था, फिर दोबारा मार्च में हुआ था, वो भी पोस्टपोन हो गया था, फिर फाइनली अप्रैल वाला जो स्किल था वो आराम से हुआ था और उसको मान्य माना गया था, मतलब उस पर रिजल्ट निकाला गया था। इसका फाइनल रिजल्ट अप्रैल में मतलब स्किल होने के बाद पूरा मई, पूरा जून और जुलाई के मिड, मतलब ढाई महीने में रिजल्ट जो है 2022 का उसको आउट जो है वो कर दिया गया था, ठीक है। 2022 में 3500 से ऊपर वैकेंसीज थी और अभी तक की हाईएस्ट वैकेंसीज थी, और इसका रिजल्ट निकालने में कहीं ना कहीं टाइम भी लगा था because इतने सारे एस्पिरेंट्स भी थे। अब हम बात करेंगे लेटेस्ट की, that is 2023, ठीक है। 2023 का कट ऑफ कम क्यों गया था, मैं इसके भी रीजंस आपके सामने रखूंगी, लास्ट तक बने रहना। सीबीटी 12 और 13 अक्टूबर को हो गया था, स्किल 3 और 4 को हो गया था जनवरी में। तो कितना टाइम मिला था मैं आपको ये बता देती हूँ। अक्टूबर हटा देते अगर 15 दिन मान लो आंसर की वगैरह आई, नवंबर एंड ओनली दिसंबर, 2 महीने बाद स्किल में अपीयर होना था। तो जिसकी स्किल अच्छी थी, जिसको पहले से आती थी, वही ठीक से अपीयर कर पाया। और इस बार स्किल का लेवल मॉडरेट रखा गया था, इजी नहीं था, ना सी का ना डी का, मॉडरेट था। इनफैक्ट सी का डिफिकल्ट साइड पे था, ठीक है। अब इसका फाइनल रिजल्ट 8 फरवरी को ही आ गया था। आपको पता है रीजन था रोजगार मेला, क्योंकि उसके अंदर वैकेंसीज को दिखाना था, ये तो आप सबको पता है, इतना तो सबको याद होगा। अब हम बात करेंगे 2024 की डेडलाइन कैसे चल सकती है, लेकिन इससे पहले आप एक चीज को नोटिस कर रहे हो, 2020 के बाद से 2022 या फिर 2023 बहुत ज्यादा टाइम आपको स्किल के लिए नहीं मिल रहा है, और हो सकता है कि ये सेम पैटर्न 2024 में फॉलो हो, जिसकी चांसेस जो है वो 70% से ऊपर है कि वही फॉलो करेंगे जो पिछले 2 सालों से होता हुआ आ रहा है। अब हम बात करेंगे कि ऐसा लग रहा है कि 2022 वाला पैटर्न एसएससी दोबारा घुमाना चाहती है, क्योंकि कहीं ना कहीं एमटीएस की डेट आई, स्टेनो की डेट नहीं आई, तो इसका मतलब हम 90% तो ये ले सकते हैं कि एमटीएस के बीच में स्टेनोग्राफर का एग्जाम नहीं होगा। और जब आप एग्जाम कैलेंडर को उठाओगे गाइस, तो भी आपको ये बात पता चलेगी कि पहले सीजीएल का फॉर्म आना था, फिर एमटीएस, फिर एसएससी स्टेनोग्राफर। तो एमटीएस के बीच में स्टेनोग्राफर का एग्जाम लेना एक तरीके से गलत होगा एसएससी के पार्ट पे, बट 2 दिन का एग्जाम है, हो कुछ भी सकता है। प्रिपेयर आपको रखना है कि अक्टूबर लास्ट के बाद आपका एग्जामिनेशन कभी भी हो सकता है। वैसे 90% है कि एमटीएस के बीच में एग्जामिनेशन नहीं होगा, नहीं होगा मेरे ख्याल से, ठीक है। लेकिन कुछ लोगों का दावा है, कुछ लोगों का, मैं नहीं कह रही वो कुछ लोग कौन है, मुझे भी स्टूडेंट्स ने आके बताया है कि एमटीएस के बीच में स्टेनो हो सकता है, बट मेरा मानना इसमें अभी नहीं है, क्योंकि अगर ऐसा होता तो एसएससी बता देती, और जो कि अगस्त के लास्ट तक स्टेनो की भी डेट्स जो है वो बाहर आ जाएंगी, तो आपको पता चल जाएगा। अब मुझे एक चीज आपसे डिस्कस करनी थी कि स्किल का टाइम आपको कम ही मिलेगा, तो जिसको अभी स्किल आती है वही क्लियर कर पाएगा, ये बात सच है। अब जिसको स्किल नहीं आती है, बिल्कुल नहीं आती, उसका टाइम जा चुका है, शायद अब वो नहीं कर पाएगा, क्योंकि स्किल एक आर्ट है, उसको सीखने में 6-7 महीने लगते हैं। चलो 6-7 नहीं, कम से कम 4 महीने बेसिक्स में और 3 महीने स्पीड में, 7 महीने यहीं पे हो गए, और अप्रोक्सीमेटली जनवरी या फरवरी में स्किल भी एक्सपेक्टेडली हो सकता है। अब मेरा मानना ऐसा है कि अगर नवंबर में एग्जाम हुआ तो स्किल फरवरी साइड होगा, ऐसा ही होगा ऑलमोस्ट, ठीक है, ऐसे ही चलेगी, क्योंकि एसएससी पागल नहीं है। एसएससी को भी जल्दी से जल्दी रिजल्ट निकालने हैं, 2025 का प्रोसेस भी पूरा करना है और 2025 में इलेक्शंस भी हैं, तो कहीं ना कहीं चीजें या तो जल्दी हो जाएंगी या लेट भी हो सकती है, लेकिन आपको रेडी रहना है कि स्किल जो है वो जनवरी या फरवरी में हो सकता है। अब इस बार मैंने ये चीजें बता दी, हाँ हाई कंपटीशन रहेगा, क्यों रहेगा मैं ये भी बता देती हूँ। अब आप एक चीज समझो, अब जैसे एसएससी जो है लेट एग्जाम ले रहा है, ये एसएससी की गलती है। अब एसएससी अगर अक्टूबर में ही एग्जाम ले लेता, मिड तक में ले लेता, तो कहीं ना कहीं जो स्टूडेंट्स अपीयर होते वो कम होते, ये बात सच है, ठीक है। अब आप कोई बोलेगा कि और देखो अगर नवंबर में मिल रहा है तो कोई ना कोई स्टूडेंट जो सीजीएल एमटीएस से हट जाएगा वो भी ट्राई करेगा कि चलो मैं एग्जाम देके देखता हूँ भरने में क्या जाता है। तो ये चीजें ना बहुत इंपैक्ट करती है एग्जाम को। We can just request as a content creator कि प्लीज एग्जामिनेशन मत भरिए, स्टेनो वालों का क्या कहते हैं कट ऑफ मत हाई करिए, क्योंकि ये एग्जामिनेशन स्किल बेस्ड एग्जामिनेशन है, इसमें आप परफॉर्म कर नहीं पाओगे, कट ऑफ हाई करके चले जाओगे। बट द प्रॉब्लम is कि स्टूडेंट्स को ये बात समझ नहीं आती है। आप कितना भी बोल लो, मैं कितना भी बोल लूं, कोई भी टीचर कितना भी बोल ले, नहीं समझेंगे। सीजीएल वाले आएंगे, बैठेंगे, कट ऑफ हाई कर देंगे, फिर बाद में बोलेंगे अरे हमें लगा था कि स्किल तो टाइपिंग होती है, हम टाइपिंग तो कर ही लेंगे। फिर बाद में जब वो स्किल में बैठते हैं उन्हें कुछ नहीं आ रहा होता है, वो बस हेड डाउन करके बैठ जाते हैं। फिर अगले साल वो स्टेनो की नौकरी कर रहे होते हैं कि अरे भाई पता नहीं स्टेनो वाले क्या करते हैं, बिकॉज बहुत स्टूडेंट्स ये हरकत करते हैं। एंड एज ए, मतलब मैं अगर समझूं तो ये बात बहुत गलत भी है कहीं ना कहीं। मैं अभी, अभी भी यही रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि गाइज अगर आपको स्किल नहीं आता है, leave this examination, appear for some other examinations. CGL है, सीएचएसएल है, एमटीएस है, सीपीओ है, डी ट्रिपल एस बी है, वहां अपीयर कर लो, यहाँ पे मत करो क्योंकि स्किल टफ है। स्किल को मिनिमम भी बेसिक्स करने में आपका 3-4 महीना जाएगा, उसके बाद भी आपको 3 महीने स्पीड बनाने में लग जाएंगे। तो ये एग्जामिनेशन जो स्टूडेंट्स एग्जैक्टली अभी इस टाइम पे न्यूली न्यूली आ रहे हैं, और अगर स्किल फरवरी में होता है तो there is मतलब स्कोप ही नहीं है कि स्किल निकल पाए ठीक से, ठीक है, बहुत, अ, बेकार हो जाएगा उस टाइम पे, क्योंकि आप भी अपनी मेहनत वेस्ट कर दोगे। लेकिन ये है ना कि स्टूडेंट्स को आप समझा नहीं सकते, मैं तो अभी भी बोल रही हूँ, ठीक है। अब कट ऑफ हाई जा सकती है और इसके प्रोमिनेंट रीजन है कि एग्जामिनेशन नवंबर में हो रहा है। मुझे पता है कि आप में से बहुत लोग खुश हो रहे थे कि अरे वाह एग्जामिनेशन बाद में होगा तो मजा आएगा। और मैं तो देखो हर इंसान 150 के लिए ट्राई करेगा, 150 प्लस के लिए ट्राई करेगा, तो 130 140 वाले कंपटीशन से ऐसे ही आउट हो जाएंगे। लेकिन एक अच्छी चीज ये है कि इस बार वैकेंसीज ज्यादा है, 2000 से ऊपर है, तो वो चीज थोड़ा सा मॉडरेट कर देगी कट ऑफ को, हाई पे नहीं जाने देगी। लेकिन डिपेंड करता है कि एवरेज कैसे जाएगा, एग्जामिनेशन का लेवल क्या है, कितने लोग फॉर्म भर रहे हैं और कितने लोग अपीयर हो रहे हैं, ये सारी चीज है। लेकिन एक बात बता दूं, 2022 में 3500 वैकेंसीज थी, इसीलिए कट ऑफ कम गई थी। अदरवाइज जैसे एग्जामिनेशन थोड़ा लेट हुआ और स्किल को भी थोड़ा टाइम मिलता गया पोस्टपोन की वजह से, कट ऑफ हाई जाती अगर 23 की तरह वैकेंसीज होती। 23 में कम कट ऑफ क्यों गई? रीजन बीइंग कि स्किल बहुत जल्दी हो गया। तो या तो एसएससी ऐसा भी करे कि अगर सीबीटी जल्दी करवा ले, स्किल जल्दी करवा ले तो ऑब्वियसली कट ऑफ कम जाएगी, या एटलीस्ट सीबीटी जल्दी करवा लेती। लेकिन अब ये है कि अगर वो सीबीटी लेट करवा रही है, थोड़ा बहुत भी नवंबर में हो रहा है, तो अगर स्किल फरवरी तक हो गया तो जिन बच्चों को स्किल आती है उनके पास एक एडवांटेज होगा रेदर देन उन स्टूडेंट्स के पास जिनको स्किल नहीं आता। थोड़ा सा टेक्निकल है बट आपको समझना पड़ेगा इन चीजों को, ठीक है। बाकी मैं इतना ही बोल सकती हूँ कि लेवल बाय लेवल देखो, हर साल कंपटीशन बढ़ रहा है, हर साल स्टूडेंट्स जो अपीयर हो रहे हैं वो बढ़ रहे हैं, क्योंकि स्टेनो में ट्वेल्थ पास होते हैं स्टूडेंट्स को कहीं ना कहीं स्किल सीखते भी है, कुछ लोग नहीं भी सीखते, बैठ जाते हैं। आपको यही ट्राई करना है कि आपको बेस्ट परफॉर्म करना है और अपनी सीट जो है सुनिश्चित करनी है यहाँ पे। तो मैंने इस वीडियो में आपको प्रॉपरली बता दिया कि टाइमलाइन क्या रही है और 24 की टाइमलाइन क्या रह सकती है। पेपर ऑब्वियसली नवंबर तक ही हो जाएगा और स्किल जो है वो फरवरी तक होने के चांसेस ज्यादा है और रिजल्ट वही आपका अप्रैल मई तक आ सकता है। यही रीजन रहेगा। अगर थोड़ी जल्दी रहती चीजें तो उसकी, अ, रिजल्ट जल्दी आता, ज्वाइनिंग जल्दी हो जाती, सिर्फ इतनी सी चीज है। बाकी देखो how the things goes, ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन ये है कि आपको अपनी तैयारी जो है वो बेस्ट रखनी है, ठीक है। बाकी मैं मिलूंगी आपसे आने वाली वीडियोस में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखना है, मॉक्स देने हैं और अगर मॉक के लिए कोड चाहिए 307 में चाहिए तो आज और कल का ही ऑफर है, APNI लगा सकते हो। बाकी मैं मिलूंगी आने वाली वीडियो में, अपना ध्यान रखें, खुश रहें एंड टेक केयर।